Welcome Everyone सब को मेरी आवाज सुनहे दे रही है फ्लीज रिपाइमजी ओक्या संजीट दूसे क्या संजीट द्रीग चुट तो किसी को मेरी आवाज निसमा है देनी हो ओके विजेको मार्जी ओके अरूंजी ओके अबस्ता ने रही है अब याज का हमारा जो वेबिनार है वो हमारा वेबिनार है एक्सेल के उपर की एक्सेल फाइनांस्यल मार्केट में कैसे यूज होती है वो हम देखेंगे सबसे पहले आपने यह देख लेता है कि एक्सेल क्या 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 यूज होता है यूज रमेट में अपनी प्रिटेश्य कर रहता हूं एक्सेली तन सब्सक्राप्य थूज प्रिटेशते प्रि Glassoras castव के है प्रिटेशख्य वेफिक्स्ता में गूज सब्रिटेश्य करतंगे fail है अब जो है इचानो प्राव ये जो फे मीज़ भी कि यूप अगर ब्राव कि बज़ तब कि यूप踏 उते हे इचिब इड़ इचर पी इचे कि अपर श्राव एब भी टाव यूऋ यूडाओ इचाव इचे है तो अझेजू है इचान 10 दूमिन्य तूमिन नंडर् दूमिन कि दूम एंडर्ट तूमर्ड थब्सक्राम के प्रेभ थिए कि दूमार्ट तूमिन प्री नव हमथने को सब्सक्राइब कि कि अधिन दिखा दे रही है और कि आनंग जी चलो सबसे पहले दिखते कि अपना फाइनेंशल मार्केट में अपना एक्सिल कहां कहां यूज होती है सबसे पहले तो अपना देता रैकोर्ड मैंक्स करने के लिए एक्सिल का यूज होता है कोई बजेटीं के लिए यूज होता है कोई forms create करना हो या control dated result बनाना हो तो अपना Excel यूज होता है corporate budgeting के लिए यूज होता है inventory management के लिए यूज होता है और अपने को profit loss या date even sign करना हो तो उसके लिए Excel यूज होता है दूसरा कि ये सब के लिए Excel ही की यूज होता है क्योंकि वो easy, very easy है use करने के लिए दूसरा it is very excellent resource for everyone and for workability records through Excel तो सक्चे है दूसरा कि अपना चो main object आज के जो webinar का है इसमें हम Excel कैसे operate करना वो नहीं सिखेंगे लेकिन हम practically Excel कभा कहां use कर सकते है और कौन कौन सी जगा पे अपना काम अपनी Excel आसान कर सकता है वो हम देखेंगे getting everyone और आप मुझे टेट्स पे reply देख देए तो मेरे को भी लगए कि आप तूवे अपना conversation हो रहा है क्योंकि आपका आवाज मेरे को नहीं आएगा सिर्फ आपका टेट्स पे जो रिकला रहेगा तो ही मेरे को दिखाई देगा ओक्या विजाई कुमार जी ओक्या इत्रिंदर जी अमिज जी ओक्या आनम जी ओक्या गानिज जी और ये अपनी जो एक्सेल है आद के वेबिनार स्पेशियली जो बंदा अप्सेंस में ट्रेडिंग कर रहा हो या फाइनांसर मार्केश में काम कर रहा हो उसके लिए सबसे ज़्यादा इंपोर्डन्ट है चलिए सबसे पहले देखिए लाइव डेटा अनलिटिस वक्बूक यह मैंने एक्सल बना हिया उसके में टीटर्स क्या है वो हम देखेंगे उसके में टीटर्स है कि यह एक्सल में हम नाइक नेट त्रू यानि एनेट के त्रू लाइव औस्टन रेक्ला सेक्टर है इसके अंदर ग्रीक कैल्कुलेशन कर सकते है कस्टमाइज अप्सेंटीन बना सकते है अपनी ग्रीक का बिहेवियर एनलाइज कर सकते है और लाइव स्टेटर्स को हमको टेप करना हो या एनलाइज करना हो तो वो भी कर सकते है में आपने यह फिस ले लेते हैं कि और मैं आपको बाद में एक्सेल दिखाता हूं लाइव पीए ने डेक्टर सकते हैं सब्सक्रेब अपना एक्सेल इस को सबको एक्सेल दिखाई दे रही है एविवन ओक्या संजीव जी ओक्या अमीद जी ओक्या प्राविन जी ओक्या सबको ये एक्सेल दिखाई दे रही है सबसे पहले अपने ये एक्सेल में हमको कोई भी ओप्सन का लाइव रेट चाहिए तो वो हमको मिल कखता है, बाद में इजर मैंने वालेटालिटी, डेल्टा, गामा, खीटा, वेगा, सब कुछ केल्कुलेट किया है, यह हम लाइव बेजिस पे ट्रैक कर सकते हैं, दूसरा यह ऑप्षन चेन है, अब पी एने ट्रैक करना हो वो है, अब सबसे पहले देखते कि हमने यह कैसे किया है, तो सबसे पहले यह जो मैंनी लाइव डेटा कर नाम की जो सीट है, उसके उपर हम एनेसी से लाइव डेटा लाते हैं, और उसकी एनेसी की जो लिंक है, यह एनेसी की लिंक से हम लाइव डेटा लाते हैं, वो कैसे लाते है यह data from web यह function through हम कहीं से भी कोई भी site पे से या कोई भी URL पे से जो data है वो हम अपनी Excel में इंपोर्ट कर सकते है ओके इसे सी ओके गहने सी के तंजी तो यह import data या from web का जो option है उसके तूप हम कहीं से भी हम वो data ला सकते है हाँ संजीव जीव आप जो hyperlink बोल गए हो वो मैं आपको लिखा था हूँ हूँ आप वहां से ही डायरेक्ट ना सकते हो उसमें तो अभी यह signal आपने यह सिर्फ रो डेटा आ गया अपना यह देखके आप थाइम भी देख सकते हो कि यह एक बच के यानि आरांड दो बजे आज यह update हुई है इसको अब भी अपने को live भी update करना हो तो वो भी अपने कर सकते हैं यह मैंने update कर दिया है एक बार तो वो update हो रही है और इसके अंदर वो भी option है कि आप समझो कि आपको आनन जी यह टाइम आपको उपर देख रहा है के अंदर शीच के अंदर ही देखिए गेटिंग आनन जी ओके आप इज़र यह refresh का बटन है इसके उपर आप क्लिक करोगे तो उसकी जो last data field है वो हमको एक बाद मिल जाएगी अभी देखते कि अभी यह row data आ गया है पराबर उसको हम अपने इसाप से format खर्च है यह देखिए मैंने लाइव शीट में से हमको जो जरूरी पीज चीज एक यडेट, option type, strike, ltb और number of contract यह सभी चीज मैंने direct जो life data नाम की CT वहां से मैंने इसर इंपोर्ट किया है getting everyone okay संजीव जी हाँ सर मैं संजीव जी मैं सीट थोड़ी maximize चपता हूं okay प्यूजी okay देखे तो हमने इज़र डेका लाल लेके आगे है अभी हम उसके दर previous tools भी मैंने इज़र वो सीटेशे लिया है और यह formula हमने वी look up formula की use से हमने जो future rate कहिए वो भी हमने इज़र ले लिया हाँ प्यूजी आप बोलोगे रिपिक केजिए हाँ देखे मैंने इज़र live data सीटेशे डाइरेक जो data है is equal to करके देखे ऐसे is equal to करके इज़र देखे लाइव data का data इज़र आ रहा है सेम उसी तरफ यह से हमने सभी data इज़र डाइरेक लेखे आ गया है डाइरेक लिंक दी है प्यूज दी ओके बाद में हमको इज़र हर एक option के सामने future का रेक चाहिए था तो वो हमने vlookup formula यूज़ करके लेके आया है इसमें दूसरा कि हमको सभी options से ग्रीज़ भी चाहिए तो हमने इज़र black and schools के formula से सबसे पहले volatility find की बाद में data find किया gamma find किया vega find किया theta find किया यह simple अपने यह black and schools के formula का ही use किया है हाँ संजी वो मैंने आपको बताया ना कि हमको NAC की data पेसे NAC की site पेसे जो data लेना हो तो वो हम data आप देखे उपर tab में और from web उसके उपर आप प्लिक करोगे ना हाद में सीफ आपको उदर वो site पेस्ट करगे जो link है आपकी वही पेस्ट करगे है तो automatically वो आप जाएगा हाद संजीव जी यह जो excel sheet है आपकी जो भी requirement होगी वो आप प्लिक फॉम में आप मेरे को बेजिएगा क्या आपको क्या चाहिए यह excel चाहिए क्योंकि यह सब excel है ना वो हम हमारे जो पोर्स होते उसमें प्रोवाइड करते है और यह जो भी चीज़ है वो अपने रांस में डिस्कर्प करेंगे तर ओक्या संजीव जी पहले अपने देख जेटेगे excel का हम कहा कहा यूज़ कर सकते है तो यह हमने ब्लेकेंड स्कोल का formula यूज़ किया है और उसके स्रूप delta, gamma, theta, vega सब कुछ हमने find किया है सबी raw data और उसके साथ raw data के साथ अपका gris का calculation भी आ गया यानि जैसे जैसे यह data update होटा रहेगा जैसे जैसे उसका brick भी calculate होगा और हमको live gris यह सीख के ऊपर मिल जाएगा अभी क्या है कि हमको उसको अपनी जो user अपने इसाप से customize करना है तो उसके लिए यह देखे मेरी quote नाम भी मैंने save बनाई है इसके अंदर आपको जो चीज जो option जो future जिसका rate चाहिए वो आप इदर से ले सकते हो देखे सबसे पहले मैंने इदर 28 मेरी का future है वो मैंने रख्टा हुआ है लेकर में इदर 6 25 जून पर कर दूँगा जस्ट अ मिनिट आपको सीट नहीं दिखाए रही है quote thing just a minute अभी सबको दिखाए दे रही है quote वाली सीट okay okay देखे इदर यह एक्स्पाइड है तो यह जून की एक्स्पाइड का हमको इदर future दिख रहा है अभी मैं इसको में की एक्स्पाइड कर दो आप दिखे इदर entity जान दिख लिए यह देखे यह जो भी हमने data लेक्के आये है वह simple vlook-up formula का यूज़ करके लेक्या आये है इदर मैं एक्सपाइड ही डाल दी option type या strike तो है ने जूपी एक feature है देखे इस सेम सरीके से इदर call 84 100 और उसके LTP 85 अभी मैं इसको समझो के 8500 कर लेता हूं यह देखे आपको इदर LTP उसकी मिल जाएगी 40 रुबया उसका volume उसकी wallet लेटी चल रही है 100% उसका delta है 0.33 उसका drama उसका vega इसका theta सब इस ग्रीक्स आपको मिल गया अभी देखे में put 8200 का put लेता हूं तो उसको हमको live rate वह गया या नी आपको कहीज परदी जाना जरूवा जाने की जरूवात नहीं है कि समझो कि आपको 8400 या 8200 के put को समकित करते है पिशियोजी आपको thrilled तो यूजी आपको यानी 8500 का कॉल उसकी जो प्राइज है 40 रूपीस वो दिख रही है क्या तो यूजी आपको कोई भी ओप्षन का राइज करना हो तो आपको एनसी के साइज पे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी आप डायरेक्ट इधर से ही अपना कॉल, ओप्षन, स्ट्राइज सब कुछ डाल कि उसका रेट आप निकाल सकते हो कोई भी एक्ट्वाइदी हो यह देखिए मेरेको जून का भी रेट चाहिए तो वो भी मिल गया और उसका क्या ग्रीस कल रहा है वो भी आपको पता सरेगा अब कोई भी ऑप्षन का ग्रीस पता हो तो उसके उपर से ना सल एक्ट्वाइदी के साइट पर यह तू मिनिस्ट निले है आप इसको अपनी एक्सेल को अपने कोई भी टर्मिनल के साथ भी लिंक कर सकते हो कोई भी टर्मिनल जैसे आपके एक्सेल पर जो रो डेटा आ गया है तो बात में आप फॉर्मूला के फ्रू ऐसी ही एक्सेल बना सकते हो और अपने को एक्सेल की साइट पर जो दो मिनिट डिले हो सकती है हाँ सर सुनंदर जी आप नाव के साथ भी लिंक कर सकते हो तो यह हमने देख लिया कि हमको किसी भी ऑसंस का प्राइज करिये तो हम यह एक्सेल की मज़ग से एज ली डेट कर सकते हैं अभी शन्जील जी वो नैक्सक का क्या है वो मेरे को एक्सेल नहीं पता है ऐसा है तो वो तुम्हें मेरे को पटना चलिए ऐसा हो तो मैं आपको बताऊंगा मैं इसमें क्या से लाते रहें ओके अभी सेकंड सीट है option change अभी ये एक आपको अपनी सीट के ऊपर row data मिल जाए तो उसको आप excel के अंदर जिस format में रखना हो जैसे रखना हो उसी साथ के आप arrange कर सकते हो देखे आप इज़र देख सकते हो मैंने क्या किया है कि 100-100 की strike डाल दिया है और सभी strike के जो rate है lpd call के मैंने left and side के रखे हुआ है और put के मैंने right and side के उपर रखे हुआ है तो इस तरह से आप कूरी option chain एक्षेल के उपर ले सकते हो आप बोरो इक option chain तो डाइरेक्ट अपनी NST की साइट के भी और लेबल है वहाँ से प्राइज और वीर और आप कभी लेबल है लेकिन आप एक्षेल के अंदर डाइरेक्ट सभी strike की volatility वो देख सकते हो सभी strike की theta, delta, vega जितने भी गिप्स है वो आप एक्षेल के उपर सभी देख सकते हो getting everyone Sanjiyu जी, Gharaj जी, Pratang जी, Sunanda जी, Vijay Kumar जी ओके, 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 इस तरह एक्षेल का यूज करके आप पूरी अपनी गिप्स बेज अपनी option बना सकते हो अभी दूसरा तो समझो कि हमको इज़र rate और वो तो सब मिल गया अभी हमको हमारी जो स्टेकर जी है, समझो बटर फ्राई, कोई डेल्टा करता हो तो उसका स्टेडल, कोई ratio, वो भी उसका rate भी हमको लाइव चाहिए ओके, यानि हमको हर बार वो गिनना नहीं पड़े, यह समझो कि 80-300 की जोड़ी का बाउट क्या है हमको call और put, दोनों का plus करना पड़ेगा, वो गिनेंगे, बार में उसका आपके trade करेंगे, तो वो सब serious के work है, वो हम यह axial के through, easy, perfect है यह देखिए, मैंने इजर, दो-तिन स्टेकर के भी बनाई हुए है, एक्षाल के अंदर एक तो butter fry बनाया हुआ है, स्टेडल बनाया हुआ है, रीष्टर बनाया हुआ है, अपने वो भी देखेंगे कि समझो कि मैंने को स्टेडल बनाना हो, आप रहाएं दी, spin move हो रही है, just a minute, बेभी थोड़ा delay कर रहा है, spin बराबर move नहीं हो रही, अपने एक्षेल के थ्रू प्रेज भी नाओं में डाल सकते है, लेकिन मुझे एक्षेड नहीं पता कैसे डाल सकते है, प्रेज भी थ्रू मेक्रो समझो कर सकते है, ओक्य? अभी सब को दिखाई दे रही है, सर गणे जी यह जो वाले कारीटी है, वो हम लाइव प्रेज चे उपर से कल्कुलेट करते हैं, हाँ, हमको थर्ड पाट भी मेक्रो एप्लिकेशन यूज करनी पड़ेगी, जो हमको नाओ के अंडर ट्रेज डालना होतो, ओके? चलिए, सबको अभी यह चीज दिखाई जे रही है, देखिए, मैंने जब बटरफ्लाइज, वो भी और मुना दे फिरू लाया हूँ, अभी स किया, 8400 का मुझे स्क्रेडल का रेट चाहिए, तो मैं क्या करता हूँ? इक्वल टू, बाद में, 84 का रॉल का रेक्ट, प्लॉस, 8400 का रॉट का रेक्ट, और जैसे हैं में इक्वल टू करूंगा, तो मुझे उन दोनों का टोटल मिल जाएगा, और जैसे जैसे, यह रेक्ट चेंज होते रहेंगे, उस हिसाब के, यह मेरा स्टेडल का रेक्ट भी कंटिनियूस चेंज होता रहेगा, बैटिंग एवरिवन, अभी स्किन मूह हो रहा है सर्फ, जैस्ट आ मिनिट, ओक्यों ओक्यों अरुन जी अभी आपको दिखाए दे रहा है, यह मैंने स्टेडल, रेश्यो, बंटरफ्लाई, अरुन जी, आनन जी, का गड़े जी मैं रिपीट करता हूँ, दीखे, मैं इधर एक बार, अभी मेरे को स्टेडल का एक नाना है, तो मैं किसी साथ से लाऊंगा, इस्वल टू, 84 के कॉपका एक नाना है, यह टोटल हो गया, और मैंने स्टेडल कर गया, तहीं हमको फुराज रेट के मिल गया ओके और यह रेट कंटिनियूस चेंज होके रहेंगे जैसे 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 हमारे अप्शन के रेट की होंगे उस इसाथ से आपके टेडल के रेंग भी चेंज होते रहेंगे तो इस इसाथ से आप अपनी कोईटी सेटा भी हो उसको और उसका रेट आपको लाइव रेजिस्टे ट्राइक करना हो तो आप इसके सुरूप बिजी ली कर सकते हो आपको नेक्स बन के लिए भी बना नहीं हो तो बना सकते हो ओके और इसमें ने कोई प्रोटेट रेंड यूज नहीं किया है हमने सिंपर फॉर्मलाइज यूज चिया हुआ है जैके इधर भी वॉल्यूम के लिए भी लूकप यूज किया है गामा वेगा दीटा अभी हमने वी लूकप के ठूरू जो हमारी बेटा भी है उसमें से हम इधर लेके आये हैं पूर्प कर दिए जूरे को प्रोड़ा है जूरे को प्रॉट यूरे प्रॉटि फ्लिज का भी माइक अन्यूट हो गया हो तो उसको प्लूट कर दिए जूसरे को प्रॉड्लेम हो रहा है फ्लीज ओके चलिए अभी आगे बढ़ते हैं तो यह हो गया हमारी option chain दिसके अंदर हमारा सभी bricks राव डेजिस पर कैल्कुलेट हो रहा है अभी अपनी strategies भी calculate हो रही है अभी सम्झों कि आप इसको एक strategy बना दी और आपको strategy का rate में रहा अभी उसका PNL आपको हर बार terminal में नहीं देखना लेकिन वो अपना track होना चाहिए तो वो भी हम एक्षेल के तुरूप easily घर चाहिए अभी देखिए यह second sheet है अपनी PNL tracker सम्झों अपने में चैली तारिक को 3300 की butter drive बनाई है 14 रूपया में और अभी उसका live rate रहा है 17 रूपय तो अपने simple formula से यह देखे मैंने we look up के through उसका live rate लिया हुआ है कौन से अपनी option chain वाली जो अपने में seat लेकि भी उसके उपर से यह अपनी trade rate अपने जो rate के उपर trade मारा हो वो अपने trade rate जो है वो इज़र लिख देंगे और simple इसे plus or minus का formula रखेंगे तो उसके through हमको live basis से cnl track कर सकते है ओके यह जैसे जैसे market में rate chain होगा यह अपना butterfly का rate chain होगा trader का rate chain होगा अभी समझों कि आपने quantity जो किया है उसकी basis पे भी जैसे समझों आपकी quantity 1000 है तो आप simple इसको इसके साथ multiply कर दीजिए तो आप live basis पे excel के through आपका P&L भी drag कर सकते हो इसके लिए हर बार आपको अपने trading terminal पे या कही और के जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी या कोई अपने को software की भी जरूरत नहीं पड़ेगी तो आप खुद ही ये बना कच्चे हो getting everyone any confusion till now बाबुलाल जी बल्वन्रा जी डिपग जी गनेज जी अरेज जी खनी जी बोईच जी यूजी getting everyone नकाजी आप reply भी नहीं जे रहे प्रविंग जी ओके अभी ये तो हो गया अपना डेटा कैसे अपने लाइब एजिस पे लिए तक्ते रहे अभी समझो कि हम ये जो option ले रहा है उसका हमको चार्ट ड्रॉ करना हो तो वो भी हम excel में easily कर सकते हैं उसके लिए हमको कोई external software की भी जरूलत नहीं है सिर्फ हम थोड़ा logic expand करेंगे अपने चार्ट रेजिस पे और formula का यूज करेंगे तो हम इसमें use कर सकते हैं देखिए मैं दूसरी चीप में open कर रहा हूँ कर रहा हूँ सब्सक्राइब दिखेंगे नहीं है ओके प्यू जी फ्रांट जी ओके अध्रवाल जी ओके वरूं जी ओके प्रकाश जी ओके यह देखिए एक सिंपल चार्ट है जिसमें मैंने चार में से अधरा में सक्की देख डाली हुई है और निश्टी के प्राइब डाले हुआ है और उसके उपर से यह चार्ट प्लॉट हो गया ओके अभी नॉर्मल चार्ट में क्या होता है कि जो हम इसमें अंदर कोई दूसरा डेटा एड करें समझो मैंने 19 में का डेटा एड किया बराबर तो वो अपने चार्ट के अंदर रिफ्लेक्स नहीं होता जेकिन हम एक्सेल में फॉर्मूलाटा यूज करके ऐसा भी चार्ट बना सकते है कि जिसमें हम कोई भी नया डेटा डाले तो वो डाइरेक्स डिफ्लेक्स नहीं हो रचा है एट थाउसंड ताप देखेगा चार्ट के अंदर मैं जैसा ही एंटर करूंगा इस चार्ट के अंदर भी रिफ्लेक्स होगा देखिए चार्ट के अंदर अटोमेटिकले रिफ्लेक्स हो गया स्वम्जो 20 में 2015 रभो गई 8200 स्वम्जो 21 में 2015 तो यह हो गई 9000 जैसे जैसे मैं इदर नीचे डेटा डालता जाऊंगा उसी साब से वो नए डेटा को लेखिए नए डेटा अग्रवाल जी आप चार्ट के अंदर देखिए चार्ट के अंदर रिफ्लेक्स होगा है यह देखिए इदर यह 9000 हो गया यह 800 हो गया 19 में आप देखिए जैसे ही में डेटा डालता रहता हूं नया डेटा ने कुछ भी डालूगा वो अटोमेटिकली चार्ट में रिफ्लेक्स होगा अब यह सिंपल मैंने इसरो कुछ ज्याजा नहीं किया है हम इसके अंदर अफसेट और काउं का फॉर्मूला यूज़ करके हम ऐसे चार्ट बना सकते हैं उसमें सिर्फ इसमें हमने जो डेटा डेटा रेंज हुगी है वो हमने डाइनेमिक भी है वो हमने इधर फॉर्मूला रखा हुआ है तिर्फ गो डेटा वैल्यू है वहां हमने फॉर्मूला रखा हुआ है यहां फिक्स डेटा रेंज नहीं दिये हैं हमने फॉर्मूला से जितने डेटा आ जाये जैसे जैसे डेटा इंक्रीज होते हो उस साथ से वो डेटा की रेंज भी इंक्रीज करता जाएगा और यह अटोमेटीकली ग्राफ के अंदर रिफ्लेक्स करता जाएगा ग्रेटिंग अवीवन सो आप समझो क्या आपको वो लाइव शीट में कोई भी निस्ती के या फ्यूटर के या कोई भी ओप्शन के लाइव पॉट को मिल रहा है आपको सिफ उतना ही करना है कि मैक्रो के थू वो जो जो रेट आ रहा है वो इधर टाइम टाइम और इधर रेट सिफ आप मैक्रो के थू उसके नीचे के नीचे के नीचे आप सिफ पेज करते जाओगे तो वो हो जाएगा हाँ प्रविंज मैं फीचे एक बार एक्सेंड कर जेता हूं अप्टे नॉर्मल चार्ट में क्या होता है कि सम्झो मैंने इसका एक चार्ट बनाया सम्झो यह मैं एक चार्ट बना जेता हूं यह मैंने इसम्पल चार्ट बनाया को सब्सक्राइब डरन चार्ट बनाया अब इसको मैंने आज एक लिए नहीं हुआ यह चार्ड में मेरे को रिफ्लेक्ट करना हो तो मेरे को डेटा की जो रेंज है वो जो C17 थी उसको मैं डेटा की रेंज चेंज करूँगा C18 किया मैंने पूरी डेटा की रेंज सीरीज चेंज किया और बाद में Oोके किया यह देखेमे 17 और मैंने या 18 किया और Oोके किया तब यह चार्डन में रिफ्लेक्ट होगा लेकिन हमने एक्सेल के फॉर्मूला के थूप इजर जो जो रेंज है उदर हमने फॉर्मूला के थूप उसको dynamic range कर दिया वो हरवा क्या करेगा वो formula calculate करेगा कितने data है data की range क्या है उसके उसाब से वो data की range को modify करता रहेगा और उसको graph के अंदर reflect करता रहेगा ok getting everyone Mohit जी, Puc प्रकाश जी प्राहन जी प्रसान जी सुधीप जी getting everyone ok वरोन जी ok आप इज़र देख करते हो कि अपने जो बड़े बड़े software जो काम करता है वही काम अपने simple थोड़ा logic extend करे excel के अंदर तो हम easily excel के अंदर ही कर सकते है अभी अपने next प्राहेंगे डेटा एक्षेंग में एक्षार्ड ये तो हम लें देखा direct reflection of new added data in charge है और इसके true अपने को जितने भी डेटा आइड करने हो वह अपने life आपके अंदर एड़ करक्ते है अभी next देखेंगे हम प्राइवड बाव कॉपी कि जो एक्षेल के अंदर प्राइवड है उसको हम कितनी बढ़िया तरीक से use कर तक्त है जो हमको कुछ analysis करना हो उसके लिए या किसी के rates चाहिए उसके लिए देखेंगे यह प्राइवड बाव को पर उसके में जो फिटर से कि हमको कोई भी option है उसके quote अपने very fast easily find कर सकते है कोई भी option की इनका analysis अपने को करना है तो वो easy और easy तरीके जबने कर सकते है और very fast कर सकते है हाँ प्रवीन जी हमने offset और count उन दोनों formula का use किया है chart update करने के लिए mainly में वो chart करने उसकी जो range है basic update करते है to formula ओके प्रवीन जी हाँ just a minute केतां जी सर वो आप पूरा जो formula का in depth आप समझो के प्रवीन जी तब आपको उसमें पता चलेगा अभी जब को दिखाई दे रहा है पीचर तो पाइवर टेबल ओके प्रकाजी ओके प्रवीन जी ओके तो यह हमारे जो next excel है कुछ से main features है अभी वो हम excel लेते हैं उसमें मैंने कुछ किया नहीं है अपनी जो एनस्ट के उपर से जो भाव कॉपी आती है वो मैंने एक शीट के अंदर पेस्ट पर दिया जो देखें जो यह देखें आप यह थीप देखक्ते हो जो यह simple sheet है किसमें मैंने के नस्ट से बाव कॉपी आती है उसको तिर्ग मैंने पेस्ट कर दिया यह इसके अंदर सब्सक्रीब जिस्टीबी फुटर में है सब्सक्रीब तभी आपको दिख जाएगी और उसके जो rates है आइंड़ जो देखें तभी rates आपको मिल जाएंगे अभी समझो कि आपको किसमें अलग-अलग options के rate चाहिए call के rate चाहिए put के rate चाहिए मैंने इज़र जो वो data है उसके उपर थे मैंने ये कुझाय पाइवर टेबल बनाया है उसमें मैंने क्या रखा हुआ है सबसे पहले xyd उसके बाद strike उसके बाद option type और उसका जो closing rate है वो वो direct अपने पाइवर टेबल के through आ जाता है हाँ सर बो मैं maximize चापा हूँ just a minute हाँ संजी जी अभी आपको वरावा जिखाय जे रहा है सर ओके देखे हाँ सर आना जी बूत रहे कैसे पाइवर टेबल अपने बना सकते है वो एगदम इजी है यह देखे कि हम गए डेटा सीट में और यह मैंने सभी डेटा को एक बार अब चलेक्ट यह सुद्वर जी आप कोई भी वर्जन में कर सकते हैं 2007 लेटार कोई भी वर्जन में हाँ मैंजी जस्ट अ मिनिट सुद्वर जी आपका माइक है उसको आप थोड़ा व्यूट कर दीगे ओके जस्ट अ मिनिट ओके यह देखते यह मैंने जहां पे यह मैंने नस्ट की साइट पे जिटो बाव का भी रखी है वो शीट निकाल दी मैंने सभी देखा को सिलेक कर दिया है कंट्रोल अल कर गे बाद में आपके इंसर्ट का जो टैब है कुस्टियन बे जैसे आप इंसर्ट के टैब के उपर क्लिक करोगे तो आपको लेफ्टेंट साइट पे सबसे पहला ओप्टन मिलेगा आपके आपके थोड़ा स्लो है अभी स्क्रिन अपने नहीं हो रही है दूसरे को भी प्रॉब्लम हो रहा है जस्का मिलेट यह देखे अभी स्क्रिन आ रही है यह देखे मैंने सभी देटा शिलेक्ट किये और यह इंटर्ज में जाके देखे लेट इंग राइट के जो पाइवट है पाइवट टेबल जैसे आप इसकों को क्लिक करोगे तो वह आपको पूछेगा सिलेक्ट टेबल रेंज तो मैंने पूरी रेंज शिलेक्ट की बाद में वह आपको करणा बना नी है नियोवट शिट जैसे ही मैं ओक्ये करूँगा तो वह नई वरक शिट पे चला जाएगा और फाइवट टेबल तुदर नया बना देगा पाइवट टेबल पाइवट टेबल देखिए यह पूरी नई शेट बन गई यह पाइवोड टेबल और आपको जिस इज़ आपके फिल्ड आन्गी हो वो आप इजर यह जो फिल्ड है वहाँ पे अपने इसाफ से सेटिंग करोगे तो अपने इसाफ से जो डेटा अपने को चाहिए वो आपको मिल जाएगा वो मैंने पूरा इदर पूरा सेटिंग करके रखा है जो मैंने आपको पहले सीट दिखाए है सब यूजी सिंपल रही है सब देटा को आप सेलेक की गए बाद में इंसर्ट टैब में जाएए और इंसर्ट पाइवोट टेबल शिर्ट इतना ही आप क्लिक तरोगे तो पुरा पाइवोट टेबल बन जाएगा यह देखिए मैंने इदर पूरी एक अपने इसाथ से रिपोर्ट शिलिटर डाला हुआ है कोलम लेबल डाला हुआ है वेल्यूज में एवरेज और ओपन वो जोनोर आले हुआ है टाइम स्टेंप उसके अंगा यानि आपको जो डेख है वो मिलेगी एक्स्वाइड डेख स्ट्राइब और अप्शन स्ट्राइब तो यह हमको मिल गया आप इज़ा देख सकते हो कि मेरे को स्यावंटी नाइन हंडेड एट थाउजन एंटी वन हंडेड सबकी पॉल और फूट जोनों के प्राइज मेरे को मिल रहा है उसके ओपन इंग्रेश भी मिल रहा है समझो कि हमको अभी यह निफ्टी की जगावे कोई और स्टॉक चाहिए तो देख्या हम किसी साथ से यह कर सकते है यह देख्या मैंने उपर रिपोट फिल्टर के अंदर सिंबोल डाला हुआ है उसके अंदर समझो मैं रिलाइन सेलेक्ट करता हूँ मैंने रिलाइन सेलेक्ट किया ओक्के अभी उसके अंदर जो इंस्टूमेंट आएगा वो अपना ओप्शन स्टॉट रहेगा हाँ प्यूज़ी थोड़ा डिले हो रहा है स्क्रीन और बल्स में में भी सम इंटरेट इस्टू पर इसाफ से देख्या मैंने रिलाइन्स दिया है और यह में अभी उसके अंदर ट्विटर स्टॉक और अप्सें स्टॉक जो नीचे इंस्टूमेंट है उसको मैं सिलेक्ट करता हूँ और जस्ट विनिक यह देखें यह रिलाइन्स के कॉल फुट जो जो रेट चाहिए वह आपको इजर मिल रहा है बाद में आपको इजर कोई वी अपना भी फोर्मुट अस्ट रखना हो तो समझो आपको रिलाइन्स का इडल चाहिए उसका आपको कैलकुरेशन रखना है तो वो आप manually भी रख सकते हो, this plus this, तो आपको, यह आप manually भी इधर formula लगते calculation रख सकते हो, तो आपको कोई भी script, या कोई भी option या कोई भी strategy का analysis करना हो, पास लेटार के उपर, तो आप उसको यह pivot table के through, आप easily कर सकते हो, और यह आपका analysis की जो speed है, वो भी बढ़ाएगा, और यह serious भी वर्ट नहीं आएगा उसमें, और आपको इसके लिए कोई software या किजी की भी कोई भी script बना सकते हो, getting everyone, sir, वो भी आप गणेज जी पूछ रहे हैं, कि हम कोई भी historical data को daily basis के, daily basis के action में कैसे ले सकते हैं, ओके, तो घरेज़ी उस्टे लिए भी आपको थोड़ा macro का knowledge हो, तो आप macro के through, daily basis के, आप end of the day, या दूछे दिन सुब़, NST की side के से, through macro, वो Excel डाउनलोड कर सकते हो, और अपने को जहाँ, हमारा गिका बेज हो, जो Excel में, वहाँ अपने page भी गर सकते हो, तो यह आप macro के through गर सकते हो, ओके, गणेजी, ओके, तो इजर अपना, जो मैं आपको दिखाने वाला था, वह ज्यादातर, हमारा content, complete हुआ, और अभी आपको कोई query हो, या कुछ समझ में नहीं आया हो, या आपको कोई help चाहिए, तो आप, आपको कोई इक्षन हो, वह अभी, पूच सकते हो, ओके, इक्वे अंदर जी, वेब केरी हाप रविंजी, वह मैं आपको एक्ट्रेन करता हूँ, देखिए, जस्ट मेनेट, लेखिए, कोई भी आपको वेब केरी एंटर करनी हो, देटा, डेटा टेप में जाना कड़ेगा देले आपको, उसके बाद, उसके अंदरिक ओप्शन है, प्रॉम वेब, जस्ट अ मिनिट, करो स्ट भी आपको, देखिके अनल-डवी औरा है, झाते हम उस्ट्यूनिंख, वी ले वाज़ागा व्ध प्रॉम वेब में आप जाओगे और यहां गदिन माइवाइज ओके प्रॉम वेब में जाके इसा दो भी आपको लिंक है कि अपटेश दूर्ड रॉब्लड दॉट में शी कि ऑ दॉट कॉ आपने जी यह मूँ हो रहा है जस्सक्राइब यह देख्या आपको जो रैप्टरी का विंडू देख्या आपको जो रैप्टरी का यह मैंने डाला हुआ है एंदेश इंडिया का अच्छा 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 उसके अंदर अच्छा आपको अच्छा अच्छा आपको डापको अच्छा एंज कि अभी आए टाइट ओपन हो रहेंगे हैं इसे मियागी यह देखिए टाइट ओपन हो डएए अभी इसके अंदर हम जो आप्शन केम है उसको हम एक बार सिलेक्ट करेंगे यूज देखिए आप साइट आपको अभी दिखरा होगा ये साइट ओपन हुए ये वो रफ करीक अंदर हाँ देखिए मैंना ऑप्शन पीन ये ओपन हुआ और मैंना उसको सिलेक्ट किया और ये डेटा इंपोर और आया है कि अधर के अपना वे वे एक प्रेट है वह इंपोर्ट करते हैं तो कि ये ये सोनद नंग मैं ये इसी है इस उतरा रहा है अचेश्म प्यूड कोई कि हमको यह सब Excel और वो सब सीखना हो हम कैसे सीख करते हैं मैं आपको बताऊं कि हमारा जो Excel का कोर्स है उसके अंदर हम सभी इतने भी complex calculation है और formula का हम कैसे use कर सकते हैं वो सभी हम हमारे कोर्स के अंदर 14 कर सकते हैं और इसको एक बार हमने जो basic जो सीख लिया तो उसको हम कहीं पर भी implement कर सकते हैं ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम options के data के लिए use करें और किसी और के लिए use करें जहाँ पर आपका एक बार जो base complete हो जाए clear हो जाए तो आप उसको easily use कर सकते हो अभी मैं आपको just कि हमारा जो एक्सेल का course है उसके अंदर हम क्या क्या इंक्लूर करते हैं वह मैं आपको एक बार बताना चाहूंगा कि हमारे एक्सेल को course में सबसे पहले आप एक्सेल का introduction बाद में main features primary and advanced formulas बाद में charts जो अलग अलग चार्ट या आपको मैंने दिखाए आपने को एक्सेल को कहीं और लिंक करना हो लेप के साथ या किसी और एक्सेल के साथ वह बाद में पाइवर टेबल मेक्रोज जैनि मेक्रोज में जो बेसिक मेक्रोज यानी वह कवर करते हैं बाद में गुगल स्पेस इक्टाप में कैसे यूज करते हैं वह भी कवर करते हैं बाद में data as a data management tool कैसे यूज कर सकते हैं अपने एक्सेल को वह भी कर सकते हैं और इस प्रेंट टूल कैसे उसका प्रेंगे लेकर गने का एक विस्टन है और गन कि में हाँ प्रसांट जिए आप लोगों को आप्शन स्केंज के अंदर हमको प्राइज नहीं मिलेगी लेकिन क्यूटर प्राइज के लिए सेम आप दूसी देगा पर से स्विचर के प्राइज को भी उठा लो और उसको बाद में कमबाइन कर सकते हो हाँ सर आपको जो कॉस्ट और ड्यूरेशन वह भी मैं आपको एक बार बताता हूं हाँ प्रासान जी जो आप जो ULR भोल रहा है जे वह मैं आपको एक बार देता हूं जो आपको एक्सल के बेक्स आरेक्स सभी मिल जाएंगे और देखे जो हमारे ओनलाइन कोर्टिस है सब्सक्राइब जो प्रोफेशनल एक्सलेंट इन एक्सल उसकी फीज 5,000 है और उसका जो ड्यूरेशन है अपना 15 आउर्स का है प्रोफेशन लेकिन आपको पूरे एक मन्थ वन मन्थ के लिए वह सभी वीडियो शेयर होंगे तो आप पूरे एक मन्थ तक उसको आप देख सकते हो और कोई भी ट्वाइरी हो तो वह हमको आप प्रूर के पोएरख पूर्स सकते हो बाद में अपना दूसर अपूर्स है वेजिक ओप्षन स्टेयर ग्रीक ओप्षन स्टेयर बाद में बॉल्स्ट्रेप्ट टेडर अँए वश्वरग टेडर और यह सभी को शका ये सब अनलायन देंगंश के प्राइस है अनलायन हमाई कॉर्परेट बेश्वी है जिसमें 10 नंबर ओफ स्टूडेंट का अपने एक बेश बना करते हैं और उसको हम पुरा सिखाएंगे और उसकी फीज है करते हो और हमारा कॉर्परेट बेश अरेंज करना चाहते हो और हम आपकी प्लेश के आके वहां अपना कॉर्परेट बेश भी अरेंज करेंगे बाद में गरेश जी का सवाल है कि तुरा है वो डन हां सर, हम प्रांग्ड जी जो अपना कॉर्प है उसके साथ हम जो एक्सेल जो हम कैसे बनाना है वो भी तिखाएंगे जो हमें अपने एपने पॉइन से उसके साथ हम सेल करते हैं और ऑन-लाइन मटेरलस भी हम प्रोवाइट करते हैं कि जो हमने सिखा है को से अंदर वह सभी मटेयल हम प्रोष में हम आप जिए है कि ओके करें पना जी और आपको हमारे कोर्स या किसके किसी के लिए भी और डिटेल में जानकारी कहिए कि आपको इज़र जो स्क्रीन कर दिख रहा है पहले जी का नंबर कि आप उसको कंटेक्ट कर सक्चे हो या हमारी जो वेबसाइट है www.spinideas.com आप उसके भी विजिट कर तक्ते हो और मोर डिटेल और अभी आपकी किसी को भी कोई भी क्वेरी है तर कोई भी क्वेरी हो तो हम इज़र सॉल्ट करेंगे आप परविंजिक बूच रहा है कि जो अपने रैप पेसे जो डेटा ले रहा है वो रिफ्रेस कैसे होता है तो वो उदर अप्शन है देखे मैं आपको दिखाता हूं कि उंदर डेटा प्रोपरडीज में जाके आप अपने इसाब से जो भी टाइंग पे रिफ्रेस हो रहा हो समझें कि आपको 60 मिनिट में चाहिए एवरी वन में रिफ्रेस करना है तो वो भी आप इसमें एक्टेल डेटा की प्रोपरडीज में जाके कर सकते हो और एक बात में आप सबको बोल यह कहना चाहूंगा कि सबको है ना सर यह बहुत है हमारे कई डेमो प्रांची कुछ रहे कि हमारा जो वालेज है वो जानना हो कैसे अप्रेंग करना हो तो वो कैसे हम जान सकते हैं सर वो हम आपको डेमो प्रोवाइड सकते हैं आपके यहां 15 बेस का आपके PC को भी इंस्टोल करके आपको भी जो जानना हो तो वो हमारे यहां से जो प्रेंग है वो आपको उसका डेमो प्रोवाइड करेगा प्रांटी ओक्या प्रांटी सो हम इधर अपने मीटिंग एंड करते हैं जस्ट मिनिट यूजी का एक सवाल है आपको प्रेंग करना हो तो आपको अलग अलग जिसका जो प्रेंग बनाना हो उसका आप डेका ले लो और उसके इसासे फोर्मोला डाल दो सिंटेटिक फूटर बनाना हो तो आपके बास कॉल और पूट दोनों के रेट भी है फूटर के भी रेट है तो उसके उपर जाप सिंटकी फूटर भी बना सकते हो वो भी इजिली आपके बास एक बार देकाज आजाए और बात में आपको जो फॉर्मॉलास का नोलेज हो तो आप वो इजिली कर सकते हो क्योंती तो हम यहाँ अपनी मीटिंग आएंड करते हैं तो आप अपना को भी दूसरी क्रेयरी हो तो आप विज़ेश्च परम में बड़िके बेस सकते हैं और रहा हम आपको वहां कॉंटक्स करेंगे ที่ थैन्क तो जाद जी तकिना जी खिफ दैन्क दिख सेन्क घच यां ग्दू टिह को धिय听 थी थैनक भू चौमा जी थैनक यो भी झाल झाल